Hello friend, Aap Dekh rahe ho Hamara channel Grow Books. तो आज हम फिर से एक नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है NoselfNoproblem. इसका मतलब कैसे न्यूरोसाइकोलॉजी बौद्ध धर्म से जुड़ती जा रही है। इनका लेखक का नाम है Chris niebauer. तो चलिए बुक को हम आपको दो लफ्ज़ में बताते हैं। NoselfNoproblem 2019 में आई यह किताब बौद्ध धर्म के एक बरसों पुराने सिद्धांत का न्यूरोसाइंटिफिक सबूतों के साथ विश्लेषण करती है। इस सिद्धांत के अनुसार एक अखंड और अस्थिर में जैसी कोई चीज़ असल में होती ही नहीं। इस किताब में उन अध्ययनों के बारे में बताया गया है जो इस बात का समर्थन करते हैं कि मैं केवल एक भ्रम में है, भ्रम में हूँ। असल में तो बस हमारी मस्तिष्क के भाषा केंद्र द्वारा बनाया गया एक अवास्तविक पैटर्न है। यह बुक किसके लिए है? वैज्ञानिक रूप से अध्यात्म की चाह रखने वालों के लिए, ध्यान, योग और ताइची को संदेह की नज़रों से देखने वालों के लिए, लेफ्ट ब्रेन कहे जाने वाले लोगों के लिए, यानी वो लोग जो अपने बाएं मस्तिष्क का प्रयोग ज़्यादा करते हैं। तो चलिए अध्याय नंबर एक को शुरू करते हैं। आधुनिक न्यूरोसाइंस और बौद्ध धर्म के सिद्धांत एक दूसरे से सहमत है कि मैं केवल एक भ्रम है। यदि आप पश्चिमी देशों की फिलोसॉफी से परिचित हैं तो यकीनन आपने ये वाक्य सुना होगा, कोगिटो एर्गो सम, जिसका अर्थ है कि मुझे लगता है इसलिए मैं हूँ। सत्रहवीं शताब्दी में रेन डेसकार्ट्स द्वारा कहे गए ये शब्द पश्चिमी देशों की संस्कृति का एक दृष्टिकोण दर्शाता है, जिसके अनुसार मानव जाति उसकी सोच से परिभाषित होती है। डेसकार्ट्स की बातें आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि एक स्थिर निरंतर मैं जैसा भी कुछ है। उनके अनुसार मैं एक संस्था है जहाँ से विचार निकलते हैं। पश्चिमी देशों के ज़्यादातर लोग तो उनसे सहमत भी होंगे, तभी तो हम हर समय खुद को मैं कहकर बुलाते हैं और ऐसा कहते हुए हमारे मन को स्पष्ट अंदाज़ा भी होता है कि हम किसकी बात कर रहे हैं। लेकिन क्या सच है मैं जैसा कुछ है, जैसा कि पूर्वी देशों की फिलोसॉफी में और बौद्ध धर्म के सिद्धांतों में बताया गया है कि मैं बस एक भ्रम है। यही भ्रम व्यक्ति के सभी दुखों और तकलीफ़ों का कारण बनता है।
इन अध्यायों को पढ़कर आप जानेंगे कि कैसे आप कैसे अब न्यूरोसाइंस भी वर्षों पुरानी पूर्वी विचारधारा को सिद्ध कर रहा है कि जैन बौद्धिस्टों का कहना शायद सही था कि No self bo problem, यानी जब मैं नहीं तो कोई समस्या भी नहीं। जब आप मैं शब्द का प्रयोग करते हैं तो असल में आप किसका जिक्र कर रहे हैं? यदि आप ज़्यादातर वेस्टर्न लोगों से जैसे हैं तो ये सवाल आपको काफ़ी अजीब लगेगा और आप कहेंगे कि मैं मतलब वो सोच और चेत, चेतना जो कि का आपकी बॉडी को कंट्रोल करती है, जो आपके माइंड में कहीं आपकी आंखों के पीछे रहती है। जब भी हम मैं के बारे में बात करते हैं तब हम असल में इसी सो, इसी सचेत पायलट की बात करते हैं जो हमारे शरीर को चला रहा है। यदि आप पश्चिम देशों में रहते हैं तो आप इस मैं को सही तरीके से नहीं समझते। आपको लगता है कि सही में कहीं आपके दिमाग में मैं जैसा कोई चीज़ है, जैसे कि प्लेन में पायलट बैठा होता है, वैसे ही मैं भी कहीं आपके दिमाग में बैठा हुआ हूँ। पर गौर करने वाला बात यह है कि जब असल में आप अपने मस्तिष्क में मैं को ढूंढने जाओगे तो आपको वो कहीं नहीं मिलेगा। आज न्यूरोसाइंस मस्तिष्क में शरीर की हर प्रतिक्रिया के केंद्र की मैपिंग करने में सफल रहा है। उसे भाषा का, दया एवं करुणा का, हमारे चेहरे के इमोशंस का, सबका एक केंद्र मिला, पर आज तक मैं का कोई केंद्र नहीं मिला। लेकिन एक बौद्ध धर्म को मानने वाले इस बात को सुनकर हैरान नहीं होंगे, क्योंकि सालों से बौद्ध धर्म को और ताओवाद इस बात को सिखाते आ रहे हैं कि निरंतर और अखंड में जैसा कुछ नहीं है, मैं केवल हमारा भ्रम है। लेकिन ये मैं का मायाजाल इतना मजबूत है कि इससे निकलना इतना आसान नहीं है। आप इतनी बातें पढ़ने के बाद भी यही, यही सोच रहे होंगे कि ये बातें हैं तो बड़ी रोचक, लेकिन फिर आपका मन कह रहा है कि अभी भी मुझे पूरी तरह से विश्वास नहीं हुआ। यकीनन ये विचार करते समय मैं नाम का पायलट ही आपके दिमाग को चला रहा होगा। आप सोच रहे होंगे कि इसमें क्या बड़ी बात है, आखिर इतने रोमांचक लेकिन काल्पनिक मैं पर विश्वास करने में नुकसान ही क्या। संक्षिप्त में कहा जाए तो मैं के हाँ होने से हमें कई मानसिक कष्ट भोगने पड़ते हैं। इससे पहले कि हम इस बात की गहराई में जाए या इससे पहले कि हम ये जानने कि मैं का ये भ्रम पैदा कैसे होता है, हम ज़रा ये देख लेते हैं कि हमारा दिमाग काम कैसे करता है।
1960 के दशक में कुछ मरीजों पर एक रेडिकल और एक्सपेरिमेंटल सर्जरी की गई। उनका कार्पस कोलोसम कैलोसम निकाल दिया गया, यानी वो हिस्सा जो मस्तिष्क के दोनों भागों को जोड़ता है। ये सर्जरी यूँ तो मरीजों में मिर्गी के दौरे के इलाज के रूप में की गई थी, लेकिन अपना असली काम करने के साथ साथ इस सर्जरी ने वैज्ञानिकों को एक नया शोध का विशेष दे दिया। ये पहला अवसर था कि वैज्ञानिक ऐसे लोगों का परीक्षण कर सकते थे जिनका लेफ्ट और राइट ब्रेन एक दूसरे के संपर्क में नहीं था। ऐसे मरीजों पर जब किए गए परीक्षण से हम मस्तिष्क के दोनों भागों का काम स्वतंत्र रूप से देख सकते थे। यहीं से हमें यह अंदाज़ा लगता है कि आखिर ये मैं रूपी भ्रम आया कहाँ से। इस विषय की गहराई में जाने से पहले हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को देख लेते हैं जो इन विभाजित मस्तिष्क वाले मरीजों से हासिल हुई। सबसे ज़रूरी बात है कि हमारे शरीर के दाएँ हिस्से को मस्तिष्क का बायां हिस्सा नियंत्रित करता है, जबकि बाएँ हिस्से को दायां का मस्तिष्क नियंत्रण करता है, दायां मस्तिष्क नियंत्रण करता है। फिर सवाल आता है कि आखिर लेफ्ट ब्रेन और क्या करता है। असल में लेफ्ट ब्रेन एक इंटरप्रेटर की तरह काम करता है। यह वास्तविकता को समझने के प्रयास में कुछ न कुछ स्पष्टीकरण देता रहता है और हैरानी की बात यह है कि इसके ज़्यादातर स्पष्टीकरण गलत होते हैं और शायद यही बात विभाजित मस्तिष्क वाले लोगों के साथ किए गए हैं। सबसे लोकप्रिय एक्सपेरिमेंट में साबित होती है कि शोधकर्ता ने प्रतिभागियों की बाईं आंख के सामने बर्फीले स्थान का एक दृश्य रखा और दाईं आंख के सामने मुर्गी के पैर का एक चित्र रखा। उसके बाद उन्होंने उनकी दोनों आंखों के सामने कुछ और चित्र रखे और उन्हें पहले वाले चित्र से मिलते जुलते चित्रों को चुनने को कहा। प्रतिभागियों ने दाएं मस्तिष्क से संचालित बाएं हाथ से बर्फ हटाने वाले फावड़े को चुना, जो कि बर्फ के चित्र से मिलता जुलता था। वहीं उन्होंने बाएं मस्तिष्क से संचालित दाएं हाथ से चूजे को चुना, जो मुर्गी के पैर वाले चित्र से मेल खाता था। जब प्रतिभागियों से पूछा गया कि आपने अपने बाएं हाथ से बर्फ हटाने वाले फावड़े को क्यों चुना, तो उनसे मिला जवाब एकदम हैरान कर देने वाला था। जैसा कि आप जानते हैं, लेफ्ट ब्रेन हमारी भाषा के संचालन का केंद्र भी होता है, तो हर सवाल का जवाब भी वहीं से आता है। कायदे से लेफ्ट ब्रेन का ये जवाब आना चाहिए था कि मुझे क्या पता ऑपरेशन के बाद मेरा राइट ब्रेन के साथ संपर्क नहीं है, लेकिन प्रतिभागियों के लेफ्ट ब्रेन में वाकया के रूप में अपनी मनगढ़ंत कहानी रच दी। <clears throat> प्रतिभागी बोले कि चूँकि मुर्गी के पैर का चित्र मुर्गी से मेल खाता है और मुर्गी के बाड़े को साफ करने के लिए फावड़े की ज़रूरत होती है, इसलिए मैंने बाएं हाथ से फावड़े को चुना। इसी साफ पता चलता है कि हमारा लेफ्ट ब्रेन किस तरह से सच का स्पष्टीकरण अपने ही अंदाज में देता है। अध्याय नंबर दो, सच को समझाने के लिए लेफ्ट ब्रेन भाषा का उपयोग करते हैं। लेफ्ट ब्रेन में हमारी भाषा का केंद्र है। केवल वो भाषा ही नहीं जो लोगों को सुनाई देता है, बल्कि अपने मन में सोचते समय आने वाली भाषा की लेफ्ट ब्रेन ही कंट्रोल करता है और यही चीज़ें आगे चलकर हमारी सोच और कॉन्शसनेस का रूप ले लेती है। सच को समझाने और समझने और समझाने के लिए हमारा दिमाग भाषा का प्रयोग करता है। किसी भी चीज़ या घटना को बताने के लिए हमें भाषा का इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे कि जब आपसे कोई कुर्सी पर बैठने को कहता है तो आपकी निगाहें तुरंत किसी चार पैर वाले चीज़ों को ढूँढने लगती है जिसमें बैठने और टिकने की जगह हो। इस प्रकार भाषा हमारे रोज़मर्रा के जीवन की चीज़ों और घटनाओं को समझने के लिए बहुत उपयोगी है, लेकिन खुद से ये पूछना भी ज़रूरी है कि हम भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं कि भाषा हमारा इस्तेमाल कर रही है। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि हम भाषा के इस्तेमाल के इतने आदी हो गए हैं कि कई बार हम किसी चीज़ के नाम को ही सब कुछ मान लेते हैं। बस नाम का ही महत्व रह जाता है, असल चीज़ की अहमियत भूल जाते हैं। जैसे कुर्सी को ही ले लीजिए, ले ले, ये कुर्सी आखिर होती है क्या? आपको किसी ने बताया है कि ये एक इंसान द्वारा बनाई गई चीज़ है जिसके चार पैर होते हैं और बीच में बैठने की जगह होती है। हम सब कुर्सी को ऐसा मानते हैं कि, लेकिन क्या किसी ने यह सोचा है कि कुर्सी आखिर असल में है क्या, उसमें क्या खूबियाँ है? जाहिर सी बात है, हर कुर्सी दूसरी कुर्सी से अलग होती है, लेकिन हमने उन्हें एक कैटेगरी दे दी है कि जो भी चीज़ बैठने के लिए काम आएगी और उसके चार पैर होंगे उसे हम कुर्सी कहेंगे। इसी कुर्सी शब्द ने सदियों से लोगों के दिमाग को छला है। कुर्सी के लिए होने वाली लड़ाइयाँ इस बात का सबूत है कि एक चार पैर की बैठने योग्य वस्तु कितनी कीमती है। सच को समझाने के लिए चीज़ों को कैटेगरी में बांटना बहुत फ़ायदेमंद होता है, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक कि हम ये बात ना समझ ले कि ये कैटेगरी केवल हमारे दिमाग में है, असल में नहीं। अब इसी सोच के साथ अपने अंदर झांकिए और ख़ुद से पूछिए कि मैं कौन हूँ। देखिए आपका लेफ्ट ब्रेन कैसे तुरंत जवाब देता है। यकीनन आपके मन में जितने भी जवाब आएंगे वो किसी न किसी रूप से आपको किसी कैटेगरी में डाल रहे होंगे, जैसे हमारी पढ़ाई, हमारा ओहदा, हम शादीशुदा है या नहीं, बिना इन कैटेगरी के खुद को डिफाइन करना लगभग नामुमकिन है। जिस तरह कुर्सी भी असल में बस एक कैटेगरी है, वैसे ही भ्रमित करने वाला मैं और तुम भी बस लेफ्ट ब्रेन द्वारा बनाई गई अलग अलग कैटेगरी ही है। लेफ्ट ब्रेन के पैटर्न को समझने के स्टाइल के कारण ही मैं का भ्रम पैदा होता है और यही मैं सारी मानसिक पीड़ाओं की जड़ है। भाषा के उपयोग और चीज़ों को कैटेगरी के मुताबिक अलग करने की प्रक्रिया में एक चीज़ का सामना है कि दोनों ब्रेन के पैटर्न को समझने की काबिलियत पर निर्भर करते हैं। अगर आप ग्रामर और वाक्यों को जोड़ने के पैटर्न को नहीं समझ पाए तो आप भाषा का सही इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। उसी तरह अगर आप <clears throat> अक्षरों को साथ में जोड़कर बनने वाले शब्दों के पैटर्न को नहीं जान जानेंगे तो आपके लिए यकीनन काला अक्षर भैंस बराबर रहेगा। क्योंकि भाषा और चीज़ों को अलग अलग करने का केंद्र लेफ्ट ब्रेन में मौजूद है, तो पैटर्न को समझने का केंद्र भी वही होगा। अगर हम ध्यान से देखें तो लेफ्ट ब्रेन पैटर्न को पहचानने के साथ साथ पैटर्न बनाने का भी केंद्र है। हमारा दिमाग हर चीज़ में कोई ना कोई पैटर्न देखता है, वहाँ भी जहाँ असल में कोई पैटर्न भी पैटर्न हो भी ना। इस बात को अच्छे से समझाने के लिए 1920 में डॉक्टर हरमन रोसर्च ने प्रसिद्ध इंक ब्लॉट इंक ब्लॉट टेस्ट की खोज की। <clears throat> इस टेस्ट में पेशेंट को एक इंक के धब्बों में भरा एक कागज़ दिखाया जाता है और उसमें किसी चीज़ का चित्रण करने को कहा जाता है। पेशेंट अपने अंत मन में छुपी भावनाओं के अनुसार उन इंक के धब्बों में चीज़ें देख देखते हैं। किसी को तितली दिखी तो किसी को फूल, किसी ने कुछ भयानक देखा, किसी ने कुछ मज़ेदार। आप सोच रहे होंगे कि इंक ब्लॉट पर रैंडम पैटर्न देखने में क्या परेशानी है, तो दरअसल परेशानी तब शुरू होती है जब धरती पर मौजूद सबसे ताकतवर पैटर्न बनाने की मशीन हमारे अंतमन में ही पैटर्न बनाने लग जाए। कभी लालच, कभी नफरत, कभी कुछ यादें, कभी किसी के बारे में बुरा भला सोचना, कभी प्यार, कभी दुश्मनी, ये सारे पैटर्न मिलकर ही मैं बनता है। हमारे मस्तिष्क द्वारा बनाए गए ये पैटर्न चीज़ों को समझने के लिए यकीनन मददगार तो होते हैं, लेकिन कई बार ये मानसिक पीड़ा का कारण भी बनते हैं। लेखक ने अपने एक दोस्त का उदाहरण देते हुए इस बात को समझाया। उनके दोस्त को लगता था कि उनके साथ काम करने वाले उन्हें पसंद नहीं करते। एक दिन तब एक दिन एक दिन तो जब वे ऑफिस गई तो उसने देखा सब एक साथ मिलकर कुछ कानाफूसी कर रहे थे। कई लोग तो उसकी तरफ इशारा भी कर रहे थे। ये देख उनके दिमाग में तुरंत इस पैटर्न को भाषा में बदला और उसे लगा सब लोग उसके खिलाफ कोई षड्यंत्र रच रहे हैं।
इस एहसास ने उसे दुख और परेशानियों की भावना में भर दिया, जबकि असल में वो लोग उसके लिए सरप्राइज बर्थडे पार्टी की योजना बना रहे थे। ठीक इसी तरह हमारा दिमाग सच को समझने के लिए कोई ना कोई पैटर्न बनाता रहता है। इसमें कुछ बुरा नहीं है, लेकिन हमें अगर मानसिक पीड़ा से बचना है तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सभी पैटर्न बस हमारे दिमाग में है, असल में नहीं। अध्याय नंबर तीन। अब सब अपनी राइट ब्रेन कॉन्शियस कॉन्शियस सेंस को जगा सकते हैं, जैसा कि डॉक्टर जिल बोल्ट टेलर ने किया। अब तक आप समझ गए होंगे कि लेफ्ट ब्रेन क्या करता है। ये भाषा का केंद्र है, ये वास्तविक वास्तविक वास्तविकता को समझाता है और हमेशा किसी न किसी पैटर्न की तलाश में रहता है। ये सभी कार्य कुल मिलाकर हमें निरंतर और स्थिर में स्थिर मैं के भ्रम में फंसा कर रखते हैं। लेफ्ट ब्रेन से सोचते हुए कैसा महसूस होता है आप अच्छे से जानते हैं। आप इन वाक्यों को पढ़ते हुए भी उसे महसूस कर रहे हैं। पर अगर हम लेफ्ट ब्रेन की जगह राइट ब्रेन के साथ दुनिया का सामना करें तो कैसा महसूस होगा? आइए न्यूरो न्यूरोनाटोमिस्ट डॉक्टर जिल बोल्ट के टेलर के साथ हुई एक घटना से इस बात को समझते हैं। उन्नीस सौ छियानवे में डॉक्टर जिल को स्ट्रोक हुआ। उनके लेफ्ट ब्रेन में एक खूनी की नाली फट गई, एक खून की नली फट गई, जिसके कारण उनका लेफ्ट ब्रेन काम नहीं कर रहा था। स्ट्रोक के दौरान स्ट्रोक के दौरान वो बोल नहीं पा रहे थे। यहाँ तक कि उनके अंतमन की आवाज़ और वर्तमान और भविष्य की सभी चिंताएँ, सब कुछ मानो एकदम शांत हो गया था। अब वो खुद को बाकियों से अलग एक व्यक्ति नहीं महसूस कर रही थी, बल्कि अब उन्हें लगता था कि वो इस ब्राह्मण की ऊर्जा का एक एक कण है। उनकी सभी सीमाएँ खत्म हो गई। उन्हें लगने लगा बस जो है वो यही एक पल है। उनके अंतमन में सब कुछ शांत सा था। अगर हम सरल भाषा में बात करें तो उन्होंने वो स्थिति पा ली थी जो लोग वर्षों तक ध्यान और साधना के बाद हासिल कर पाते हैं। अपने स्ट्रोक से पहले वो खुद को एक समझदार बुद्धिजीवी मानती थी, जैसा कि अधिकांश लोग अपने लेफ्ट ब्रेन की बातें सुनकर मानते हैं। लेकिन राइट ब्रेन के इस्तेमाल ने उनकी सोच को आज़ाद कर दिया और उनका खुद को देखने का तरीका ही बदल गया। समय के साथ उन्हें ये एहसास हुआ कि वो परिस्थिति के हिसाब से चुन सकती हैं कि कब उन्हें राइट ब्रेन की प्रमुख परम सुख प्रदान करने वाली चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए और कब लेफ्ट ब्रेन की खुद को दूसरे से अलग करने वाली चीज़ों का।
अलग करने वाली सोच का। अब सवाल ये उठता है कि हम ऐसा करेंगे कैसे? कैसे हम कुछ समय के लिए लेफ्ट ब्रेन को शांत कर इस मैं के जंजाल से निकल कर आज में जीना सीख सकते हैं? इसका जवाब यह है कि अगर आप वर्तमान में जीना सीख ले तो आप अपने राइट ब्रेन का इस्तेमाल करना भी सीख लेंगे। राइट ब्रेन कॉन्शियंस के बारे में बात करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि बात करने के लिए हम भाषा का उपयोग करेंगे और जहाँ भाषा आ जाती है वहाँ से लेफ्ट ब्रेन का काम शुरू हो जाता है। इसलिए पश्चिमी संस्कृति को मानने वालों के लिए लेफ्ट ब्रेन के मायाजाल से निकलने का कोई रास्ता ही नहीं है। असल में जब भी आप अपनी भावनाओं को शब्दों के रूप में व्यक्त करने लगते हैं तो हमारा लेफ्ट ब्रेन सक्रिय हो जाता है। इसलिए राइट ब्रेन कॉन्शियस को समझने का एकमात्र रास्ता है उसे महसूस करना। तो आइए इसे महसूस करने के लिए कुछ तरीकों पर ध्यान देते हैं। अगर हम सरल भाषा में समझें तो जिस प्रकार लेफ्ट ब्रेन भाषा का केंद्र है, उसी प्रकार राइट ब्रेन स्पेशियल सेंटर यानी चीज़ों की बनावट और उसके स्थान को समझने का केंद्र है। जैसा जैसा जब भी हम किसी चीज़ को अपने हाथों से उठाते हैं तो हाथ को उस चीज़ तक पहुंचाकर उंगलियों को मोड़कर उसे उठाने तक की सारी गतिविधियाँ राइट ब्रेन में संचालित होती है। ये मानसिक गतिविधियाँ हमारे सचेत मस्तिष्क के लिए ऐसा ही होती है जैसे इसे मालूम ही ना हो कि कैसे और कब चीज़ों को उठाना, खाना खाना, सांसों का आना जाना आदि ऐसी ही सभी गतिविधियाँ जिनका वर्णन शब्दों में नहीं किया जा सकता, उन्हें हमारा दिमाग अनकॉन्शियस यानी अचेतना का नाम दे देता है। अचेतना का नाम दे देता है। ऐसे अचेतन काम जैसे किसी चीज़ को उठाकर इधर उधर रखना, इन्हें करने में भी दिमाग को बहुत जटिल रूप से काम करना पड़ता है, लेकिन फिर भी इन्हें हम सोच के रूप में नहीं देख देखते, मानो इस इनका दिमाग से कुछ लेना देना ही नहीं। इसका कारण बस यही है कि ये कार्य भाषा पर आधारित नहीं होते। राइट ब्रेन इन्हीं बिना भाषा के कामों को करने के लिए, इसलिए योगा और मेडिटेशन वर्षों से राइट ब्रेन कॉन्शियस को जगाने का साधन माने जाते हैं। जब आप योग करते हैं जो ज़्यादा सोच विचार की ज़रूरत नहीं होती, कुछ ज़रूरी होता है तो वो वह शरीर के सांसों की लय के साथ चलाना। योग का संपूर्ण आनंद लेने के लिए कुछ देर आपको केवल वर्तमान में जीना होगा और अपने अंदर के लेफ्ट ब्रेन रूपी इंटरप्रेटर के रूप ऊपर से अपना ध्यान हटाना होगा। यकीन मानिए, ये करते हुए आपको अपार आनंद प्राप्त होगा।
मेडिटेशन के साथ भी कुछ ऐसा ही है। अगर आपने कभी मेडिटेशन किया है तो आप जानते हैं कि इसे सिखाने वाले अपनी सांसों के लय पर ध्यान केंद्रित करने के लिए कहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि आमतौर पर सांस एक स्वाभाविक क्रिया है जो अपने आप चलती है। इस पर ध्यान केंद्रित करने का मतलब है कि हम अपने दिमाग को एक अनकॉन्शियस क्रिया की तरफ ले जा रहे हैं, जहां वह शब्दों को पैटर्न के जंजाल से दूर कुछ नया महसूस करेगा। योगा और मेडिटेशन करने वाले कभी नहीं मानते कि जो कर रहे हैं वे अवचेतन मन का कार्य है, बल्कि वो कहते हैं कि वो पूरी तरह सोचते हैं। उनके अनुसार इस अनुभव को शब्दों में बयां कर पाना मुश्किल है। तो कुछ इस तरह काम करता है हमारा राइट ब्रेन, बिना सोचे, बिना किसी चीज़ का कुछ अर्थ निकाले, बस जो जैसा है उसे वैसा ही दिखाते हुए कार्य करता है। इसलिए इसके बारे में बात कर पाना मुश्किल है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी और चर्चा कर लेते हैं। अध्याय नंबर चार, इन इंटुइशन या अंत ज्ञान राइट ब्रेन का एक और ज़रूरी काम। राइट ब्रेन केवल दिमाग का स्पेशल सेंटर ही नहीं है, ये और भी बहुत कमाल के चीज़ों को अंजाम देता है। ये अंतर्मन को उस ज्ञान का केंद्र भी है जिसे हम भाषा के ज़रिए नहीं समझ सकते। जैसे आप इंटुइशन को ही ले लीजिए, जो कई बार हमें अनचाहे खतरों के बारे में आगाह कर देती है, लेकिन लेफ्ट ब्रेन से काम करने वाले व्यक्ति अक्सर इसको पागलपन के रूप में देखते हैं। जैसा कई बार आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि आज जाने क्यों मुझे लगा कि मेरे दोस्त ठीक नहीं है, और जब मैंने उसे कॉल किया तो सच में वो बीमार था। या फिर जाने क्यों धूप में क्यों धूप क्यों धूप में भी मैं छाता लेकर निकलना और सच में बारिश आ गई। लेकिन लेफ्ट ब्रेन की ये बात सुनने वाले लोग तुरंत बोलेंगे कि ये बस एक संयोग की बात है। यहाँ तक कि अभी तक न्यूरोसाइंस ने भी इंटू इंटुइशन के बारे में यही ज़्यादा नहीं जाना है, लेकिन इसका मतलब बिल्कुल नहीं है कि ये असल में नहीं होता। बस इस बस इतनी सी है कि लेफ्ट ब्रेन के लिए ऐसी बातें समझना मुश्किल है जिसमें भाषा का इस्तेमाल नहीं होता। गौर करने वाली बात तो ये है कि इतना सोच समझ कर निर्णय लेने वाला लेफ्ट ब्रेन से ज़्यादा राइट ब्रेन के लिए हुए निर्णय सही होते हैं। एक अध्ययन के दौरान लोगों को ताश खेल खेलने को कहा गया। उन्हें दो हज़ार डॉलर दिए गए और ताश को दो गड़िया में से एक पर दाव लगाने को कहा गया। एक गड्डी में दाव खेलने पर नुकसान और फ़ायदा दोनों ज़्यादा होता है और दूसरी पर लगाने पर फ़ायदा और नुकसान दोनों कम होते हैं। उन्हें कहा गया कि उनका मकसद अंत में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना है। <clears throat> असल में ट्रिक ये थी कि जो कम नुकसान और कम फायदे वाली गड्डी पर दांव लगाता वो ज़्यादा पैसे कमा पाता। पर ये बात उनके लेफ्ट ब्रेन को कम से कम 50 से 80 बार गलत दांव लगाने के बाद समझ आई, जबकि दूसरी ओर राइट ब्रेन ने इस बात को कहीं कहीं पहले भांप लिया था। शोधकर्ताओं ने इस बात का पता लगाने के लिए प्रतिभागियों की घबराहट को नापने के लिए उनके हाथों के पसीनों की ग्रंथियों पर नज़र रखी। महज दस दावा, दस दांव के बाद ही पहली गड्डी पर दांव लगाने, लगाते समय प्रतिभागियों के हाथ ज़्यादा से पसीना आने लगे। ये पसीना इस बात का सबूत था कि उनके अचेतन मन को उनके चेतन मन से पहले ही इस खतरे का आभास हो गया था। और भी हैरान कर देने वाली बात यह है कि कुछ प्रतिभागियों को यह पता ही नहीं था कि गड्डियों में फेरबदल हुआ है, फिर भी जोखिम भरी पहली गड्डी से कार्ड लेते समय उनके हथेलियां में भी ज़्यादा पसीना आने लगा। ये अध्ययन इस बात को दर्शाता है कि इंटुइशन कैसे काम करती है। राइट ब्रेन उन खतरों को भी माप लेता है जिसे लेफ्ट ब्रेन नहीं समझ पाता, और फिर ये संदेश लेफ्ट ब्रेन को भेजता है। इसी संदेश को लेफ्ट ब्रेन इंटू इंटुइशन या गट फीलिंग का नाम देता है। इस बात को समझने में, बयां करने में असमर्थ राइट ब्रेन ये नहीं बता पाते कि उसे ये जानकारी कहाँ से मिली। जैन बुद्धिज्म ने प्रजना प्रज्ञापारमिता नाम की एक शिक्षण प्रणाली है जो एक ऐसे ज्ञान पर जोर देती है जो भाषा पर निर्भर नहीं करता। इस शिक्षा प्रणाली को विजडम ऑफ नॉलेज यानी ज्ञान की पराकाष्ठा भी कहते हैं। ये ज्ञान का एक ऐसा रूप है जिसे केवल राइट ब्रेन ही समझ सकता है। अब जब हम ये बात समझ चुके हैं कि राइट ब्रेन सबको एक ही नज़र से देखता है, उसके लिए ना कोई भेदभाव, ना कोई भाषा की दीवार, और तो और राइट ब्रेन चीज़ों की बड़ी तस्वीर देखता है, जिसके कारण वो बात बातों को भी समझ जाता है जिसके लेफ्ट ब्रेन नहीं समझ पाता। तो आइए अब देखते हैं कि हम अपने राइट ब्रेन कॉन्शियंस को कैसे जगा सकते हैं। शुरुआत हम दया की भावना को जीवन में उतारने से कर सकते हैं। दयालुता बौद्ध धर्म से जुड़ी सभी शिक्षा शिक्षाओं का केंद्रीय बिंदु है। दया का मतलब है दूसरों को अपने आप से अलग नहीं समझना। जब आप दूसरों से भी अपनी झलक देखेंगे तब आप दया और करुणा का अनुभव करेंगे, और आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं कि राइट ब्रेन में ही करुणा का केंद्र भी है। राइट ब्रेन में स्थित राइट टेम्पो रोपराइटल जंक्शन का काम दूसरे के नज़रिए को समझना है। इसका मतलब आपको जब भी दूसरे के नज़रिए से दुनिया को देखते हुए दया का अनुभव होता है तो समझ जाइए कि आपका राइट ब्रेन काम पर लगा है। <clears throat> बौद्ध धर्म द्वारा बताई गई एक और शिक्षा है जो कि हमारे राइट ब्रेन से जुड़ी है और वो है ग्रेटिट्यूड यानी आभार। 2008 में सेरेब्रल कॉन्टेक्स नाम के जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन ने साबित किया कि जब हम आभार की भाव को महसूस करते हैं तो उस समय राइट ब्रेन ज़्यादा एक्टिव होता है। 2014 में social cognitive and affective neuroscience में प्रकाशित एक अन्य अध्ययन में पता चला कि जो लोग नियमित रूप से अपने जीवन में आभार को महसूस करते हैं, उनके राइट ब्रेन में दूसरे की तुलना में ज़्यादा ग्रे मैटर होता है। इसलिए अपने जीवन में आभार का भाव लाए। दिन भर शिकायतें करते रहने से कोई फ़ायदा नहीं। हर बात में कुछ अच्छा ढूँढने की कोशिश करें, जैसे ट्रैफिक जैम को ही ले ले। हम अक्सर इसकी शिकायत करते रहते हैं, लेकिन हम इसका शुक्रगुजार होना चाहिए कि इसके कारण हमें खुद के साथ थोड़ा समय मिल जाता है। या फिर किसी दिन बारिश और तूफान में फंसकर हम अपनी किस्मत को कोसते हैं, जबकि हम इसी बारिश का लुत्फ़ भी उठा सकते हैं। बस हम थोड़ा सा नज़रिया बदल कर आभार को अपने रोज़मर्रा के जीवन का हिस्सा बना सकते हैं। आप ये याद रखें कि मैं का भाव, मैं का भाव केवल आपके दिमाग के आधे भाग का रचाया हुआ मायाजाल है, तो उसे सच मानकर खुद को मानसिक पीड़ा में ना डालें। दूसरे के प्रति दयालु और आभारी रहकर अपने राइट ब्रेन को ज़्यादा से ज़्यादा काम पर लगाए। इन बातों को जीवन में उतार कर आप एक तनाव मुक्त और खुशहाल जीवन जी सकते हैं। कुल मिलाकर हमारे लेफ्ट ब्रेन में भाषा का संचालन, पैटर्न की पहचान और सच की व्याख्या का काम होती है। ये सभी काम करते हैं लेफ्ट ब्रेन में। मैं रूपी भ्रम को पैदा करता है तो इस लेफ्ट ब्रेन के निरंतर चलने वाली बातों से ध्यान हटाकर अपनी मानसिक पीड़ा कम करने के लिए हमें भी पूर्वी दिशा की तरह योगा और मेडिटेशन के सहारे अपने राइट ब्रेन को जागरूक करना चाहिए। क्या करें? एक दिन बिना किसी शिकायत की एक, एक दिन बिना किसी शिकायत का जी कर देखें। आभार का उल्टा है शिकायत, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे समाज में शिकायत हमारे बातचीत का जरिया बन गया है। हम अक्सर अपने दोस्त से इस बात पर बहसते हैं कि मेरी किस्मत तेरे से भी ज़्यादा ख़राब है या मेरी जॉब तेरे से ज़्यादा तनाव से भरी है। लेकिन अगर जीवन में आभार का भाव लाना है तो हमें कभी ना कभी शिकायतें छोड़नी होगी। तो क्यों ना आज का पूरा दिन बिना किसी शिकायत का बिता कर देखें।